लिजे सुनिए मुन्शी प्रेमचंद की लिखी कहानी जीवन सार मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में जीवन सार कहानी मुन्शी प्रेमचंद का आत्मकत्थ भी है मेरा जीवन सपाट समतल मैदान है जिसमें कहीं कहीं गड़े तो हैं पर टीलों परवतों घनी जंगलों गहरी घाटियों और खंडहरों का इस्थान नहीं है जो सज्जन पहाडों की सेर की शौकीन है उन्हें तो यहां निराशा ही होगी मेरा जन्म समवत 1967 में हुआ पिता डाक खाने में किलर्क थे माता मरीज एक बड़ी बहन भी थी उस समय पिता जी शायद 20 रुपे पाते थे 40 रुपे तक पहुँचते पहुँचते उनकी मृत्यू हो गई यह वो बड़े ही विचार शील जीवन पत पर आँखे खोल कर चलने वाले आदमी थे लेकिन आखरी दिनों में एक ठोकर खाही गए और खुद तो गिरे ही उसी धक्के में मुझे भी गिरा दिया 15 साल की अवस्था में उन्होंने मेरा विवाह कर दिया और विवाह करने के साल ही भरबाद पर लोक सिधारे उस समय में नवे दर्जे में पढ़ता था घर में मिरी इस्तरी थी विमाता थी उनके दो बालक थे और आमदनी एक पैसे की नहीं घर में जो कुछ लेई पूंजी थी वो पिताजी की छे महीने की बीमारी और क्रिया कर्म में खर्च हो चुकी थी और मुझे अर्मान था वकील बनने का और एमे पास करने का नौकरी उस जमाने में भी इतनी ही दुश्प्राय थी जितनी अब है दोड़ धूप करके शायद दस बार है की कोई जगह पा जाता पर यहां तो आगे पढ़ने की धुन थी पाउं में लोहे की नहीं एश्ट धातू की बेड़ियां थी और मैं चढ़ना चाहता था पहाड़ पर पाउं में जूते न थे, देह पर साबित कपड़े न थे, महंगी अलग दस सेर के जो थे इस्कूल से साढ़े तीन बज़े चुट्टी मिलती थी काशी के कुईन्स कॉलेज में पढ़ता था हेड मास्टर ने फीस माफ कर दी थी इमतहान सिर पर था और मैं बास के फाटक पर एक लड़के को पढ़ाने जाता था जाड़ों के दिन थे, चार बज़े पहुँचता था पढ़ा कर छे बज़े चुट्टी पाता वहां से मेरा घर देहात में पांच मील पर था तेज चलने पर भी आठ बज़े से पहले घर न पहुच सकता और प्रातायकाल आठ ही बज़े फिर घर से निकलना पढ़ता था नहीं वक्त पर स्कूल न पहुचता रात को भोजन करके कुप्पी के सामने पढ़ने बैठता और ना जाने कब सो जाता फिर भी हिम्मत बांधे हुए था मैट्रिकुलेशन तो किसी तरह पास हो गया पर आया सेकेंड डिवीजन में और कुइंस कॉलेज में भरती होने की आशा न रही फीस केवल अववल दर्जे वाले की ही मुआफ हो सकती थी सैयोक से उसी साल हिंदू कॉलेज खुल गया मैंने इस नए कॉलेज में पढ़ने का निश्य किया प्रिंस्पल थे मिस्टर रिचर्ड सन उनके मकान पर गया वो पूरे हिंदुस्तानी वेश में थे कुर्ता और धोती पहने फर्श पर बैठे कुछ लिख रहे थी मगर मिजाज को तब्दील करना इतना आसान न था मेरी प्रार्थना सुनकर आधी ही कहने पाया था बोले कि घर में कॉलेज की बातचीत नहीं करता कॉलेज में आओ खेर कॉलेज में गया मुलाकात हुई पर निराश हजनक फीस मुआफ न हो सकती थी अब क्या करूँ अगर प्रतिष्ठित सिफारश ना सकता तो शायद मेरी प्रार्थना पर कुछ विचार होता लेकिन देहाती ये वक को शहर में जानता ही कौन था रोज घर से चलता कि कहीं से सिफारश लाओ पर बारह मील की मंजिल मार कर शाम को घर लोटाता किस से कहूँ कोई अपना पुछत्तर न था कई दिन के बाद एक सिफारश मिली एक ठाकुर इंद्र नारायन सिंग हिंदू कॉलेज की प्रबंध कारणी सभा में थे उनसे जाकर रोया उन्हें मुझ पर दया हा गई सिफारशी चिठ्ठी दे दी उस समय मेरे आनंद की सीमा न रही खोश होता हुआ घर आया दूसरे दिन प्रिंस्पल से मिलने का इरादा था लेकिन घर पहुँचते ही मुझे जवर आ गया और दो सब्ताह से पहले न हिला नीम का काढ़ा पीते पीते नाक में दम आ गया एक दिन दौर पर बैठा था कि मेरे प्रोहित जी आ गए मेरी दशा देखकर समाचार पूछा और तुरंत खेतों में जाकर एक जड़ खोद लाए और उसे धोकर साथ दाने काली मिर्च के साथ पिस्वा कर मुझे पिला दिया उसने जादू साथर किया ज़र चड़ने में घंटे ही भर की देर थी इस औशद्ध है मानु जाकर उसका गला ही दबा दिया मैंने पंडित जी से बार बार उस जड़ी का नाम पूझा पर उन्होंने ना बताया कहा नाम बता देने से उसका असर जाता रहेगा एक महीने बाद मैं फिर मिस्टर डिचर्ड संसे मिला और सिफारशी चिठी दिखाई प्रिंस्पल ने मेरी तरफ तीवर नित्रों से देख कर पूछा इतने दिनों कहा थे बीमार हो गया था क्या बीमारी थी मैं इस प्रश्ण के लिए तैयार ना था अगर जोर बताता हूं तो शायद साहब मुझे जूटा समझे जो और मेरी समझ में हल किसी चीज थी जिस के लिए इतनी लंबी गेरहाजरी अनावश्च थी कोई ऐसी बीमारी बतानी चाहिए जो अपनी कश्ट साध्धता के करण दया को भी उभारे उस वक्त मुझे और किसी बीमारी का नाम याद ना आया ठाकर इंद्र नारायन सिंग से जब मैं सिफारिश के लिए मिला था तो उन्होंने अपने दिल की धड़कन की बीमारी की चर्चा की थी वो शब्द मुझे याद आ गया मैंने कहा पल्पिटेशन आफ हार्ट सर साभ ने विसमित होकर मेरी ओर देखा और कहा अब तुम बिल्कुल अच्छे हो जी हाँ अच्छा प्रवेश पत्र भर कर लाओ मैंने समझा बेड़ा पार हुआ फॉर्म लिया, खाना पूरी की और पेश कर दिया सहब उस समय को इकलास ले रहे थे तीन बजे मुझे फॉर्म बापिस मिला उस पर लिखा था इसकी युग गता की जाच की जाए ये नई समस्य आपस थे थुई मेरा दिल बैठ गया अंग्रेजी की सिवा और किसी विशय में पास होने की मुझे आशा न थी और बीच गणेत और रेखा गणेत से तो रूह कापती थी जो कुछ याद था वो भी भूल भाल गया था लेकिन दूसरा उपाय ही क्या था भाग्य का भरूसा करके क्लास में गया और अपना फॉर्म दिखाया प्रोफेसर सहाब बंगाली थे अंग्रेजी पढ़ा रहे थे वाशिंग्टन इर्विन का रिपिवान विंकिल था मैं पीछे की कतार में जाकर बैठ गया और दो ही चार मिनिट में मुझे ग्यात हो गया कि प्रोफेसर सहाब अपने विशय के ग्याता है गंटा समाप्त होने पर उन्होंने आज के पाठ पर मुझे से कई प्रश्ण के और फॉर्म पर संतोष जनक लिख दिया दूसरा घंटा बीज गनित का था इसके प्रोफेसर भी बंगाली थे मैंने अपना फॉर्म दिखाया नई संस्थाओं में प्राया वही चात्राते हैं जिने कहीं जगह नहीं मिलती यहां भी वही हाल था क्लासों में आयोग चात्र भरे हुए थे पहले रेले में जुआया वो भरती हो गया भूख में साग पात सभी रुचकर होता है अब पेट भर गया था चात्र चुन-चुन कर लिए जाते थे इन प्रोफिसर साहब ने गणित में मेरी परिक्षा ली और मैं फेल हो गया फॉर्म पर गणित के खाने में असंतोष जनक लिख दिया गया मैं इतना हताश हुआ कि फॉर्म लेकर प्रिंसिपल के पास न गया सीधा घर चला आया गणित मेरे लिए गौरी शंकर की चोटी थी कभी उस पर न चड़ सका इंटर्मीडियेट में दो बार गणित में फेल हुआ और निराश होकर इमतहान देना छोड़ दिया दस बाराए साल के बाद जब गणित के परिक्षा में अख्तियारी हो गई तब मैंने दूसरे विशाय लेकर उसे आसानी से पास कर लिया उस समय तक यूनिवर्सिटी के इस नियम ने कितने युवकों की आकांगशाओं का खून किया कौन कह सकता है खेर मैं निराश होकर घर तो लौट आया लेकिन पढ़ने की लालसा अभी तक बनी हुई थी घर बैठ कर क्या करता किसी तरह गणित को सुधारों और कॉलेज में भरती हो जाओ यही धुन थी इसके लिए शेहर में रहना जरूरी था सायोग से एक वकील सहाब की लड़कों को पढ़ाने का काम मिल गया बिच्छा दिया बाजार से एक छोटा सा लहम पलाया और शेहर में रहने लगा घर से कुछ बरतन भी लाया एक वक्त खिच्डी पका लेता और बरतन धो माज का लाइबरेरी चला जाता गणित तुबहाना था उपन्यासादी पढ़ा करता पन्यत रतन नात दर का फसाना ये आजाद उन्ही दिनों पढ़ा चंदरकांता संतती भी पढ़ी बंकिम बाबू के उर्दू अन्वाद जितने पुस्तकाले में मिले सब पढ़ डाले जिन वकील साहब के लड़कों को पढ़ाता था उनके साले मेरे साथ मेट्रिकुलेशन में पढ़ते थे उन्हीं की सिफारिश से मुझे ये पद मिला था उनसे दोस्ती थी इसलिए जब जरूरत होती पैसे उधार ले लिया करता था वेतन मिलने पर हिसाब हो जाता था कभी दो रुपए हाथ आते कभी ती जिस दिन वेतन के दो-तीन रुपए मिलते मेरा सैयम हाथ से निकल जाता पैसी त्रिशना हलवाई की दुकान की और खीच ले जाती दो-तीन आने पैसे खाकर ही उठता उसी दिन घर जाता और दो-ढ़ाई रुपए दे आता दूसरे दिन से फिर उधार लेना शुरू कर देता लेकिन कभी-कभी उधार मांगने में भी संकोच होता और दिन का दिन निराहार वरत रखना पड़ जाता इस तरह चार-पांच महीने भी थे इस बीच एक बजाच से दो-ढ़ाई रुपए के कपड़े लिये थे रोज उधर से निकलता था उसे मुझे पर विश्वास हो गया था जब महीने दो महीने निकल गए और मैं रुपए ना चुका सका तो मैंने उधर से निकलना ही छोड़ दिया चक्कर दे कर निकल जाता तीन साल के बाद उसके रुपए अदा कर सका उसी जमाने में शहर का एक बेलदार मुझे से हिंदी पढ़ने आया करता था वकिल साहब के पिछवाड़े उसका मकान था जान लो भाईया उसका सखुन तकिया था हम लोग उसे जान लो भाईया ही कहा करते थे एक बार मैंने उससे भी रहठाने पैसे उधार लिये थे वो पैसे उसने मुझसे मेरे घर गाउं में जाकर पाँच साल बाद वसूल किये मेरी अब भी पढ़ने की अच्छा थी लेकिन दिन दिन निराश होता जाता था जी चाहता था कहीं नौकरी कर लू पर नौकरी कैसे मिलती है और कहां मिलती है ये ना जानता था जाड़ों के दिन थे पास एक कौणी ना थी दो दिन एक एक पैसे कच्छा भी ना खा कर काटे थे मेरे महाजन ने उधार देने से इंकार कर दिया था यह संकोच वश मैं उस से मांगना सका था चिराग जल चुके थे मैं एक बुक सेलर की दुकान पर एक किताब बेचने गया था चक्रवर्ती गड़ित की कुंजी थी दो साल हुए खरीदी थी अब तक उसे बड़े जतन से रखे हुए था पर आज चारों और से निराश होकर मैंने उसे बेचने का निश्य किया किताब दो रुपे की थी लेकिन एक पर सौदा ठीक हुआ मैं रुपेया लेकर दुकान से उत्रा ही था कि एक बड़ी बड़ी मूचों वाले सौम पुरुष ने जो उस दुकान पर बैठे हुए थे मुझसे पूछा तुम कहां पढ़ते हो मैंने कहा पढ़ता तो कहीं नहीं हूँ पर आशा करता हूँ कि कहीं नाम लिखा लूँगा मैट्रिकुलेशन पास हो मैंने स्विकार कर लिया 18 रुपे उस जमाने में मेरी निराशा व्यथित कल्पना की उची से उची उडान से भी उपर थे मैं दूसरे दिन हेड्मास्टर सहब से मिलने का बादा करके चला तो पाउं जमीन पर न पढ़ते थे ये सन 1899 की बात है परिस्थितियों का सामना करने को तैयार था और गड़त में अटक न जाता तो अवश्य आगे जाता पर सबसे कठिन परिस्थिति युनिवर्सिटी की मनोविज्यान शूनिता थी जो उस समय और उसके कई साल बाद तक उस डाकू का सब वेवार करती थी जो चोटे बड़े सभी को एक ही खाट पर सुलाता है मैंने पहले पहल 1907 में गल्पे लिखनी शुरू की डॉक्टर रविंदर नाथ की कई गल्पे मैंने अंग्रीजे में पढ़ी थी और उनका उर्दू अन्वाद उर्दू पत्रिकाओं में छपवाया था उपन्यास तो मैंने 1901 की ही से लिखना शुरू किया मेरा एक उपन्यास 1902 में निकला और दूसरा 1904 में लेकिन गल्प 1907 से पहले मैंने एक भी न लिखी मेरी पहली कहानी का नाम था संसार का सबसे अनमूल रत्न सोजे वतन के नाम से 1909 में छपा उस समय बंग भंग का आंदूलन हो रहा था कॉंग्रेस में गर्म दल की स्रिष्टी हो चुकी थी इन पांचों कहानियों में स्वदेश प्रेम की महीमा गाई गई थी उस वक्त में शिक्षा विभाग में सब डिप्टी इंस्पेक्टर था और हमीर पुर जिले में तैनाथ था पुस्तक को छपे छे महीने हो चुके थे एक दिन में रात को अपनी रावटी में बैठा हुआ था कि मेरे नाम जिलाधीश का परवाना पहुँचा कि मुझसे तुरंत मिलू जाडों के दिन थे साहब दोरे पर थे मैंने बैल गाड़ी जित्वाई और रात और रात 30-40 मील तै करके दूसरे दिन साहब से मिला साहब के सामने सोजे वतन की एक प्रती रखी हुई थी मेरा मा थठन का उस वक्त मैं नवाब राय के नाम से लिखा करता था मुझे इसका कुछ-कुछ पता मिल चुका था कि खुफिया पुलिस इस किताब के लेखक की खोज में है समझ गया उन लोगों ने मुझे खोज निकाला और इसी की जवाब देही करने के लिए मुझे बुलाया गया है साहब ने मुझे से पूछा ये पुस्तक तुमने लिखी है मैंने स्वीकार किया साहब ने मुझे से एक एक कहानी का आशय पूछा और अंत मैं बिगड़ कर बोले तुमारी कहानी में सिडीशन भरा हुआ है अपने भाग को बखानू के अंग्रेजी अमलदारी में हो मुखलों का राज जो होता तो तुमारे दौनों हाथ काट लिए जाते तुमारी कहानिया ये कांगी है तुमने अंग्रेजी सरकार की तोहिन की है आदी फैसला ये हुआ कि मैं सोजे वतन की सारी प्रतियां सरकार के हवाले कर दूँ और सहब की अनुमती की बिना कभी कुछ न लिखू मैंने समझा चलो सस्ते छूटे एक हजार प्रतियां छपी थी अभी मुश्किल से तीन सो बिकी थी साथ सो प्रतियां मैंने जमाना कार्याले से मंगवा कर सहब की सेवा में अरपन कर दी मैंने समझा था बला टल गई किन्तु अधिकारियों को इतनी आसानी से संतोश न हो सका मुझे बात को मालूम हुआ कि सहब ने इस विशे में जिले के अन करमचारियों से परामर्श किया सुपरिंटेंडेंट पुलिस दो डिप्टी कलेक्टर और डिप्टी इंस्पेक्टर जिनका मैं मात अहद था मेरी तकदीर का फैसला करने बैठे एक डिप्टी कलेक्टर सहब ने गल्पों का उधरन निकाल कर सिद्ध किया कि इनमें आदी से अंते तक सिडिशन के सिवा और कुछ नहीं है और सिडिशन भी साधारन नहीं बलकि संक्रामक पुलिस के देवता ने कहा ऐसे खतरना का आदमी को जरूर सखत सजा देनी चाहिए डिप्टी इंस्पेक्टर सहाब मुझसे बहुत इसनेह करते थे इस भाइसे कि कहीं मुआमलत तूर न पकड़ ले उन्होंने ये प्रस्ताव किया कि वो मित्र भाव से मेरे राजनीतिक विचारों की थाले और उस कमेटी में रिपोर्ट पेश करे उनका विचार था कि मुझे समझा दें और रिपोर्ट में लिख दें कि लेखक के वर कलम का उग्र है और राजनीतिक अंदोलन से उसका कोई संबंध नहीं है कमेटी ने उनके प्रस्ताव को सुईकार किया हाला कि पुलिस के देवता उस वक्त भी पेंतरे बदलते रहे सैसा कलेक्टर साहब ने डिप्टी इंस्पेक्टर से पूछा आपको आशा है कि वो आपसे अपने दिल की बाते कह देगा आप मित्र बना कर उसका भेद लेना चाहते हैं ये तो मुखबरी है मैं इसे कमीनापन सबचता हूँ डिप्टी साहब अपरतिब होकर हकलाते हुए बोले मैं तो हुजूर के हुक्म साहब ने बात काटी नहीं ये मेरा हुक्म नहीं है मैं ऐसा हुक्म नहीं देना चाहता अगर पुस्तक के लेखक का सेडिशन साबित हो सके तो खुली अदालत में मुकद्मा चलाइए नहीं धमकी दे कर छोड़ दीजे मुह में राम बगल में छुरी मुझे पसंद नहीं जब ये वरतांत डिप्टी इंस्पेक्टर साहब ने कई दिन पीछे खुद मुझ से कहा तो मैंने पूछा क्या आप सच मुझ मेरी मुख्मिरी करते वो हसकर बोले असंबो कोई लाक रुपए भी देता तो ना करता मैं तो केवल अदालती कारवाई रोकना चाहता था और वो रुख गई मुकद्मा अदालत में आता तो सजा हो जाना यकीनी था या आपकी पेरवी करने वाला भी कोई न मिलता मगर साहब हैं शरीफ आदमी मैंने सुईकार किया बहुत ही शरीफ मैं हमीरपुर ही में था कि मुझे पेचिश की शिकायत पैदा हो गए गर्मी के दिनों में देहा तो मैं कोई हरी तरकारी मिलती न थी एक बार कई दिन तक लगाता और सूखी गुईया कहनी पड़ी यहों मैं गुईयों को बिच्चु समझता हूँ और तब भी समझता था लेकिन नाजाने क्यों कर ये धार्ना मन में हो गई कि अजवाइन से गुईया का बादी पन जाता रहता है खुब अजवाइन खालिया करता दस बार है दिन तक किसी तरह का कश्ट न हुआ मैंने समझा शायद बुंदेल खंड की पहाडी जलवाईू ने मेरी दुरबल पाचन शक्ती को तीवर कर दिया लेकिन एक दिन पेट में दर्द हुआ और सारे दिन मैं मचली की भाती तडबता रहा फंकिया लगाईं मगर दर्द कम न हुआ दूसरे दिन से पेचेश हो गई मल के साथ आओं आने लगा लेकिन दर्द जाता रहा एक महीना बीट चुका था मैं एक कस्वे में पहुँचा तो हाँ के थानेदार साहब ने मुझ से थाने में ही ठहरने और भोजन करने का अग्रह किया कई दिन से मूं की दाल खाते और पत्थ करते करते उब उठा था सोचा क्या हराज है आज यहीं ठहरो भोजन तो स्वादिष्ट मिलेगा ठाने में ही अड़जमा दिया दारोगा जी ने जमीकंद का सालन पकवाया पकोणियां दही बड़े पुलाओ मैंने एहतियात से खाया जमीकंद तो मैंने केवल दो फांके खाई लेकिन खापी कर जब ठाने के सामने दारोगा जी के फूस के बंगले में लेटा तो दो ढ़ाई घंटे के बाद पेट में फिर दर्द होने लगा सारी रात और अगले दिन भर कराहता रहा सोडे की दो बोतले पीने के बाद कै हुई तो जाकर चैन मिला मुझे विश्वास हो गया ये जमीकंद की कारिस्तानी है गुण्या से पहले ही मेरी कुट्टी हो चुकी थी अब जमीकंद से भी बैर हो गया तब से इन दोनों चीजों की सूरत देखकर मैं कांप जाता हूँ दर्द तो फिर जाता रहा पर पेचिश ने अड़ा जमा दिया पेट में 24 सो घंटे तनाव बना रहता अफारा हुआ करता सेयम के साथ 4-5 मील टहलने जाता व्यायाम करता पत्थे से भोजन करता कोई ना कोई औशधी भी खाया करता किन्तु पेचिश टलने का नाम न लेती थी और देह भी खुलती जाती थी कई बार कानपुरा कर दवा कराई एक बार महीने भर प्रेयाग में डॉक्ट्री और आयरवेदे कोशधियों का सेवन किया पर कोई फायदा नहीं तब मैंने तबादला कराया चाहता था रोहेल खंड पर पठका गया बस्ती के जिले में और हलका वो मिला जो नेपाल की तरह ही है सौबाग से वहीं मेरा पर्चे स्वर्गे पंडित मनन दुवेदी गजपुरी से हुआ जो डोमरिया गंज में तहसीलदार थे कभी कभी उनके साथ कराने लगा तीन चार महीने के बाद कुछ थोड़ा सा फाइदा तो मालूम हुआ पर बीमारी जड़ से न गई जब फिर बस्ती में पहुँचा तो वही हालत हो गई तब मैंने दौरे की नौकरी छोड़ दी और बस्ती हाई स्कूल में स्कूल मास्टर हो गया फिर यहां से तब्दील होकर गुरक पर पहुँचा पेचश पूरववत जारी थी यहां मेरा परिचाय महावीर प्रसाद जी पोद्दार से हुआ जो साहित के मरमग राष्ट के सच्चे सेवक और बड़े ही उद्द्योगी पुरुष है मैंने बस्ती से ही सरस्वती में कई गल्पे छपवाई थी पोद्दार जी की प्रेणा से मैंने फिर उपन्यास लिखा और सेवा सदन की श्रिष्टी हुई वहीं मैंने प्राइवेट बी ये भी पास किया सेवा सदन का जो आदर हुआ उससे उतसाहित होकर मैंने प्रेमा श्रम लिख डाला और गल्पें भी बराबर लिखता रहा कुछ मित्रों की विशेश कर पोद्दार जी की सलाय से मैंने जल्च किसा आरंभ की लेकिन तीन चार महीने के स्नान और पत्थ का मेरे दुर्भाग से ये परिनाम हुआ कि मेरा पेट बढ़ गया और मुझे रास्ता चलने में भी दुर्बलत मालूम होने लगे एक बार कई मित्रों के साथ मुझे एक जीने पर चढ़ने का अफसर पड़ा और लोग धर-धराते हुए चले गए पर मेरे पाउं ही ना उठते थे बड़ी मुश्किल से हाथों का सहारा लेते हुए उपर पहुँचा उसी दिन मुझे अपनी कमजोरियों का ये अथार्थ ग्यान हुआ समझ गया अब थोड़े दिनों का और महमान हूँ जल्चिकित सबंद कर दी एक दिन संद्या समय उर्दू बाजार में श्री दश्रत प्रसाजी दुवेदी संपादक स्वदेश से मेरी भैठ हो गई कभी कभी उनसे भी सहित चर्चा होती रहती थी उन्होंने मेरी पीली सूरत देखकर खेद के साथ कहा बाबुजी आप तो बिल्कुल पीले पड़ गए है कोई इलाज कराईए मुझे अपनी बीमारी का जिक्र बुरा लगता था मैं भूल जाना चाहता था कि मैं बीमार हूँ जब दो-चार महीने ही का जिन्दगी से नाता है तो क्यों ना हस कर मरूँ मैंने चिड़कर कहा मर ही तो जाओंगा भई या और कुछ मैं मौत का स्वागत करने को तैयार हूँ दुईवेदी जी बेचारे लज्जित हो गए मुझे पीछे से अपनी उगरता पर बड़ा खेद हुआ यह 1921 की बात है असाहियो गांदू लंजूरों पर था जलियाँ वाला बाग का हत्या कांड हो चुका था उनी दिनों महत्मा गांदी ने गुरकपुर का दोरा किया गाजी बियां के मैदान में उचा प्लेट फॉर्म तैयार किया गया दो लाग से कम जमाउना था क्या शहर क्या देहाद श्रद्धालू जंता दोरी चली आती थी ऐसा समार हो मैंने अपने जीवन में कभी न देखा था महत्मा जी के दर्शनों का ये परताब था कि मुझ जैसा मरा हुआ आदमी भी चेत उठा उसके दो ही चार दिन बाद मैंने अपनी बीस साल की नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया अब देहाद में चल कर कुछ परचार करने के इच्छा हुई पुद्धार जी का देहाद में एक मकान था हम और वो दोनों वहाँ चले गए और चर्खे बनवाने लगे वहाँ जाने के ये की ही सबता है बाद मेरी पेचिश कम होने लगी यहाँ तक की एक महिने के अंदर मल के साथ आवाना बंद हो गया फिर मैं काशी चला आया और अपने देहात में बैठकर कुछ प्रचार और कुछ साहित सेवा में जीवन को सार्थक करने लगा गुलामी से मुक्त होते ही मैं नौ साल के जीर्ण रोक से मुक्त हो गया इस अन्भों ने मुझे कटर भागवादी बना दिया है अब मेरा द्रढ़ विश्वास है कि भगवान की जो इच्छा होती है वही होता है और मनुष्य का उद्योग भी उसकी इच्छा के बिना सफल नहीं होता अभी आप सुन रहे थे मुझे प्रेम चंद की लिखी कहानी जीवन सार मेरी यानि समीर गोस्वामी के आवाज में ये कहानी मुझे प्रेम चंद का आत्म कथ भी है अमिज समीर के कब प्रेम में च्रहें होनी ऑप सक एप स杂जा है झाल झाल